बच्चों, हम आपके बीच में फिर आ चुके हैं त्रिकोणमिति के CBSE board 10th class के 8.2 के प्रश्नावली पर। क्वेश्चन नंबर 1, जैसा कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं, इवैल्यूएट the following. नीचे दिए हुए जो क्वेश्चंस हैं इनका मान निकालना है। तो अब हम सबसे पहले चलते हैं sine 60 into cos 30 plus sine 30 into cos 60 का क्या मान हो। जैसा कि बेटा जानते हो कि साइन 60 का मान अंडर रूट 3/2 के होता है और cos 30 का मान अंडर रूट 3/2 होता है, प्लस साइन 30 का मान 1/2 होता है और cos 60 का मान 1/2 होता है। अंडर रूट 3 में अंडर रूट 3 का गुणा करेंगे तो 3 हो जाएगा, 2 का 2 में गुणा करेंगे तो 4 हो जाएगा, 3/4 लिख सकते हैं। प्लस 1 में 1 का गुणा करेंगे 1, 2 में 2 का गुणा करेंगे 4। तो चूंकि हर समान है इसलिए 3 में 1 जुड़ जाएगा तो हो जाएगा 4/4। और अंत में 4/4 को 1 लिख सकते हो, यही आपका आंसर होगा। समझ में आया बेटा? बहुत सस्ता सवाल है, लेकिन इसमें त्रिकोणमिति अनुपात में sine, cos, tan, cot, sec, cosec etcetera का आपका मान आपको याद होना चाहिए। सारणी देखने की जरूरत न पड़े, उसको याद कर लीजिएगा। कैसे निकाला जाता है इस प्रश्न को पढ़ाने के पहले पूर्व के वीडियो में मैं आप लोगों को सब कुछ बड़े ढंग से बता दिया। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि tan square 45 plus cot square 30, tan square 45 plus cot square 30 minus sine square 60 है, माइनस साइन स्क्वायर 60।
तो इसका मान आपको निकालना है, कैसे करेंगे? tan 45 का मान 1 होता है, चूंकि यहाँ पे tan square 45 है इसलिए 1 का स्क्वायर लग जाएगा, 2 पहले से था 2 लिख दिया गया। Cos square 30, cos 30 का मान कर्डिन 3/2 होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर हो गया, माइनस अंडर रूट 3/2 का होल स्क्वायर। अब 1 का वर्ग 1, 1 में जब 2 का गुणा करोगे तो 2 हो जाएगा, प्लस अंडर रूट 3 का वर्ग हो जाएगा 3 और 2 का वर्ग हो जाएगा 4, और माइनस फिर अंडर रूट 3 का वर्ग 3 हो जाएगा, 2 का वर्ग 4 हो जाएगा। तो इसका मान जो है 3/4 3/4 से कट जाएगा, यहाँ पे 2 आ जाएगा, यही इसका आंसर होगा। समझ में आ गया? अब अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, बोर्ड पे लिखा हुआ है कि cos 45 अपान sec 30 plus cosec 30, cos 45 अपान sec 30 plus cosec 30, ये आपका प्रश्न है, इसमें आपको हल करना है। तो जैसा कि आप जानते हैं cos 45 में मान 1/अंडर रूट 2 होता है, sec 30 में मान आपका 2/अंडर रूट 3 होता है, sec 30 में 2/अंडर रूट 3 होता है, प्लस cosec 30 में आपका मान क्या होता है, 2 होता है। इस तरह से अब आप बराबर का निशान लगाएंगे, यहाँ पाई खींचेंगे, 1/अंडर रूट 2 लिखेंगे। इस अंडर रूट 3 का 2 से गुणा हो जाएगा तो 2 अंडर रूट 3 यहाँ पे लिख देंगे, बीच में प्लस का निशान है, इधर 2 है, अपान अंडर रूट 3 लिख देंगे। अब बेटा इसको हल करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ जाएंगे, 1/अंडर रूट 2 लिखेंगे, गुणते अंडर रूट 3 जो है ये ऊपर चला जाएगा, ये अंडर रूट 3 ऊपर चला जाएगा, अंडर रूट 3 अपान 2 प्लस 2 अंडर रूट 3 हो जाएगा। अब पुनः इसको हल करेंगे पुनः इसको हल करेंगे तो 1 बटा अंडर रूट 2 गुणते अंडर रूट 3 यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट 2 कोष्टक में 2 प्लस 2 अंडर रूट 3 लिख उठेगा। अब पुनः इसको जब हल करेंगे तो यहाँ पे अंडर रूट 3 होगा। जब इस अंडर रूट का 2 में 2 में गुणा हो जाएगा तो 2 अंडर रूट 2 हो जाएगा, प्लस इस अंडर रूट 2 का उसमें गुणा हो जाएगा तो 2 अंडर रूट, चूंकि 2 का गुणा 3 में हो जाएगा तो 2 अंडर रूट 6 हो जाएगा। इस तरह से आपको ये मान प्राप्त हो जाता है। लेकिन यहाँ तक भी सही है, यहाँ तक भी अगर करके आप छोड़ देते हैं तो सही माना जाएगा। लेकिन कुछ लोगों का कथन होता है कि चूंकि क्लास 9th में आप रेशनलाइजेशन कर चुके हैं तो इसलिए इसको रेशनलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है। रेशनलाइजेशन में होता यह है बेटा कि यही पूरा अमाउंट जो यहाँ पे प्लस है उसको माइनस कर दिया जाता है, अंश और हर में उसका गुणा कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आप लिखोगे अंडर रूट 3 कोष्टक में 2 under root 2 minus 2 under root 6 अपान यहाँ पे लिखा हुआ है 2 under root 2 plus 2 under root 6 into 2 under root 2 minus 2 under root 6, ये लिख उठता है। ये चीज इससे कट जाएगी तो वही पहले वाली चीज आपको प्राप्त हो जाएगी। रेशनलाइजेशन। अब यहाँ पे देखो बेटा, ए की जगह पे 2 अंडर रूट 2 है और बी की जगह पे 2 अंडर रूट 6 है, तो a square minus b square वाला फार्मूला यहाँ पर लागू हो जाएगा, a plus b into a minus b। ऊपर हम लिख देंगे क्या, under root 3 into 2 under root 2 minus 2 under root 6 अपान इसको लिखेंगे 2 का वर्ग 4 हो जाएगा इंटू अंडर रूट 2 का वर्ग 2 हो जाएगा, मतलब 2 दूना 4 दूना 8 हो जाएगा। इसी तरह से इसका माइनस 2 दूना 4 6 चौक 24 हो जाएगा। बी वर्ग जो है 2 अंडर रूट 6 है, 2 बी 2 अंडर रूट 6 है, तो जब बी का वर्ग करोगे तो 2 दूना 4 और 4 6 24, ये हो जाएगा आपका मान। और ये जो है आप फिर यहाँ पे अंडर रूट 3 का इसमें गुणा करेंगे तो या यहाँ पे लिख देंगे 2 अंडर रूट 6 माइनस 2 अंडर रूट 18, 4 दूना 8, 24 में से 8 गए कितना हो जाएगा 16। चूंकि ऋण 24 ज़्यादा है, 4 दूना इसका मतलब गुणे का निशान होता है, तो 4 दूना 8, 24 में से 8 गए तो यहाँ पे ऋण 16 हो जाएगा। अब 2 कॉमन ले लेंगे तो 2 यहाँ पे under root 6 minus under root 18 अपान माइनस 16 हो जाएगा। इस 2 से 16 काट देंगे तो 8 हो जाएगा, माइनस 8 यहाँ पे बच जाएगा। तो अब आपका यहाँ जब माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा under root 18 plus under root 6 अपान माइनस 8 के, ये इससे कट जाएगा तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, under root 18 plus under root 6 अपान 8, अंडर रूट 6 18 माइनस अंडर रूट 6 अपान 8 के, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया? इसमें कुछ करना नहीं है। अगले चैप्टर पर हम चलते हैं, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से पढ़ें। अगला क्वेश्चन है sine 30 plus tan 45 minus cosec 60 upon sine 30 plus cos 60 minus cot 45।
इसका मान आपको निकालना है। इसका मान निकालने के लिए आपको सर्वप्रथम जानना है कि साइन 30 में क्या मान होता है। तो साइन 30 में मान बेटा 1/2 के होता है, tan 45 में मान 1 होता है, और कोसेक 60 में क्या मान होता है, 2/1/2 होता है। कोसेक 60 मतलब साइन 60 कर्णिम 3 2 बटा कर्णिम 3 होता है। क्या होता है? 2 बटा कर्णिम 3। अपान सेक 30 का मान क्या होता है? सेक 30 का मान होता है 2 बटा अंडर रूट 3। अगर न याद हो तो टेबल से देख लेना। कास 60 का मान 1/2 और काट 45 का मान 1 होता है। इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी, कोई दिक्कत यहाँ पे? कोई दिक्कत नहीं। अब हम आपको बड़ा सटीक तरीका बताने चल रहे हैं। इस तरीके में आपको कुछ नहीं करना है, बल्कि लघुत्तम समापवर्तक लेना है। क्या लेना है? लघुत्तम समापवर्तक लेना है। लघुत्तम समापवर्तक का मतलब ऊपर जो है एक लाइन आप खींचेंगे, एक लाइन यहाँ खींचेंगे, एक लाइन यहाँ खींचेंगे, इस तरह से तीन लाइन आप खींच लेंगे। 2 और अंडर रूट 3 इसका लघुत्तम हो जाएगा, तो 2 अंडर रूट 3 लिख देंगे। यहाँ पर अंडर रूट 3 लिखेंगे, यहाँ पे प्लस 1 लिखेंगे, प्लस 2 अंडर रूट 3 लिखेंगे, और यहाँ पर ऋण क्या लिखेंगे, 4। चूंकि 3 3 से कट जाएगा, 2 बचेगा, तो 2 दूना 4 हो जाएगा। ठीक, इसी तरह से इसमें भी आप 2 अंडर रूट 3 लघुत्तम लेंगे, 2 अंडर रूट 3 लघुत्तम लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा आपका 4, और यहाँ पे आपका क्या होगा, प्लस 2 अंडर रूट 3। ठीक, 2 अंडर रूट 3, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे नो, यहाँ पे आपका होगा अंडर रूट 3। क्या होगा, ये देख लो थोड़ा सा, हाँ ये है 3 है, ये 2 है। यहाँ थोड़ा सा बड़े में बता देते हैं, इसको ऐसे लिख देना है बेटा, थोड़ा सा बड़ी पाई आप खींचेंगे, यहाँ पे 2 अंडर रूट 3 LCM ले लेंगे, यहाँ पे आपका करणीम 3 हो जाएगा, अंडर रूट 3 हो जाएगा, यहाँ प्लस 2 अंडर रूट 3 हो जाएगा और यहाँ पर 4 हो जाएगा। इसी तरह से 2 अंडर रूट 3 यहाँ नीचे वाले में भी ले लेंगे, जब 2 अंडर रूट 3 ले लेंगे तो यहाँ पे 4 हो जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट 3 हो जाएगा, ठीक, यहाँ पे अंडर रूट 3 हो जाएगा, यहाँ पे 2 2 से कट जाएगा तो काट 45 का मान 1 है ना, ये प्लस है, ऊपर कोसेक 60 ये प्लस है, यहाँ पे ये प्लस है बेटा। तो यहाँ पे आपका अंडर रूट 3 हो जाएगा और यहाँ पर प्लस 2 अंडर रूट 3 हो जाएगा। अब ये 2 अंडर रूट 3 2 अंडर रूट 3 से कट जाएगा तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे अंडर रूट 2 अंडर रूट 3 और 3 अंडर रूट 3 मिल करके मिल हो जाएगा 3 अंडर रूट 3 और यहाँ पे फिर माइनस 4 है तो माइनस 4 लिख देंगे। यहाँ पे 3 अंडर रूट 3 प्लस 4। आंसर तो यहीं पर आपका आ गया, लेकिन अब इसको रेशनलाइज करने का थोड़ा सा एक प्रावधान है। तो रेशनलाइज करने में जो नीचे का हर है इसी का निगेटिव साइन के साथ गुणा हो जाता है। निगेटिव साइन जो यहाँ प्लस है यहाँ पे माइनस कर देते हैं और फिर इसी का गुणा कर देते हैं।
समझ में आ रहा है ना? अब इसको हल कर लेंगे तो ऊपर आ जाएगा 3 अंडर रूट 3 माइनस 4 का होल स्क्वायर अपान 3 त्रिक का 9 त्रिक 27 हो जाएगा और 4 चौक 16 हो जाएगा। इतना तो समझ में आ गया ना। अब इसका होल स्क्वायर जब खोलेंगे तो 3 अंडर रूट 3 का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस 4 का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस 2 इंटू 3 इंटू 4 इंटू अंडर root 3 बटा 27 में से 16 गए 11 हो जाएगा यहाँ पर। अब इसको जब खोलोगे तो 3 त्रिक का 9 त्रिक 27 हो जाएगा प्लस 4 चौक 16 हो जाएगा। ठीक, 4 चौक 16। अब 4 तिहाई 12 दूना 24 ऋण 24 अंडर रूट 3 बटा 11 आ जाएगा। 27 में 16 जोड़ोगे तो 43 हो जाएगा माइनस 24 अंडर रूट 3 अपान 11। यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आया? ये आपका आंसर हो जाएगा। इसको आप बाकायदे समझ लीजिए और जहां ना समझ में आए पुनः बार बार रिपीट करके प्रश्न को देखिए, आपके समझ में बखूबी आ जाएगा। अब अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है 5 cos square 60 plus 4 sec square 30 minus tan square 45 upon sine square 30 plus cos square 30 का क्या मान होगा। तो बेटा इसमें कुछ नहीं करना है, एक लाइन ले लो, यहाँ 5 है तो 5 लिख दो। कास 60 का मान 1/2 होता है तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ पे 4 है। सेक स्क्वायर 30 का मान होता है 2 बटा अंडर रूट 3 का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस प्लस नहीं है ये माइनस है, माइनस है, tan square 45 का मान 1 होता है, अपान साइन स्क्वायर 30 का मान 1/2 का होल स्क्वायर और कास स्क्वायर 30 का मान √3/2 का होल स्क्वायर। अब आप जानते हो 5 इंटू 1/4 हो जाएगा प्लस 4 इंटू 2 दूना 4 अपान 3 हो जाएगा, ऋण 1 अपान 1/4 और 3/4 मिल करके 1 हो जाएंगे। अब इसको आगे बढ़ा दीजिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 5/4, ठीक, क्या आएगा 5/4 और 4 चौक 16/3 ऋण 1 अपान 1 हो जाएगा। अब इसको जब आगे हल करोगे बेटा तो आप डायरेक्ट अब लिख दोगे 5/4 प्लस 16/3 माइनस 1, 12 लघुत्तम हो जाएगा, 5 तिहाई 15, 5 तिहाई 15 और 16 चौका 64 माइनस 12 हो जाएगा। अब 15 में से 12 घटाओगे 13, 64 3 67 बटा 12, यही आपका आंसर हो जाएगा। समझ में तो आ गया होगा आपके। अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, 2 tan 30 अपान 1 प्लस tan 30 का मान क्या हो। जैसा कि आप जानते हो tan 30 degree का मान सारणी से आपने देखा होगा। tan 30 का क्या मान होता है, tan 30 का मान होता है sin 30 अपान cos 30। Tan 30 का क्या मान होता है, sin 30 अपान cos 30, मतलब 1/√3 होता है। तो यहाँ पे 2 लिखोगे, 1/√3 लिखोगे बटा 1 प्लस 1/√3 का होल स्क्वायर लिख दोगे।
अब इसमें कुछ करना नहीं है, 2 बटा अंडर रूट 3 हो गया बटा 1 प्लस 1/3 हो गया। क्या हो गया? 1/3 हो गया। इसको लिख सकते हो 2 बटा अंडर रूट 3 गुणते 3 इकन्नन 3 1 4/3, तो 3 ऊपर चला जाएगा, 3/4 हो गया। 2 दूना 4, तो 3 को लिख सकते हो अंडर रूट 3 इंटू अंडर रूट 3 बटा 2 इंटू अंडर रूट 3। इसको इससे काट दिया गया, हाँ, इसको इससे काट दिया गया, तो अंडर रूट 3 बाई 2 आ गया। क्या आ गया? Under root 3 by 2। Under root 3 by 2 किसका मान होता है? साइन 60 का मान होता है। इसको क्या लिख सकते हो? साइन 60। समझ में आया कि नहीं? tan 30 का मान 1 बाई रूट 3, तो 2 इंटू 1 बाई रूट 3 मतलब 2 बटा रूट 3 हो गया। 1 प्लस 1 बाई रूट 3 का होल स्क्वायर कर दिया, तो 3 इकन्नम 3 1 4, हाँ यही होगा साइन 60 इसका मान, यही आंसर होगा। अब अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। 1 माइनस tan square 45, इसको देखते ही आप हल कर सकते हो। 1 माइनस tan square 45 का मतलब 1 का स्क्वायर अपान 1 प्लस 1 का स्क्वायर। यदि 1 माइनस 1 अपान 2 हो जाएगा, मतलब 0 अपान 2 हो जाएगा। इसका मतलब कि इसका अनंत बार नहीं, इसका 2 0 0 होगा। इसका मान क्या हो जाएगा? 2 0 0 0 हो जाएगा। इसका मान जो है 0 हो जाएगा। यही इसका आंसर होगा। समझ में आ गया? अब अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल ये है, देखिए tan A plus B बराबर अंडर रूट 3 है। क्या है? tan A plus B बराबर अंडर रूट 3 है। तो इसको आप लिख सकते हो tan A plus B बराबर tan 60 के। tan 60 में अंडर रूट 3 मान होता है, तो a plus B बराबर 60 डिग्री। ये समीकरण एक हुआ। दूसरा है tan A minus B बराबर 1/√3 के, तो इसको लिख सकते हो tan A minus B बराबर tan 30 के, तो a minus B बराबर 30 के। इक्वेशन नंबर 2 है। तो यहाँ पे a minus b is equal to the 30, equation number 2 बनेगा। ठीक, b b से कट गया, 2a बराबर 90, तो a बराबर 90/2 मतलब 45 डिग्री। तो a plus B बराबर 60 है, a बराबर 45 डिग्री, तो b का मान 60 माइनस 45 हो जाएगा बराबर 15 के, 15 डिग्री। अब शून्य जो है लेस है a से, एंगल A से, और less or equal than B से, less or equal than B से है, प्रूफ हो गया, प्रूव्ड। ठीक, समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में लिखा गया है कि साइन ए प्लस बी बराबर sine A plus sine B, यदि माने if ए बराबर 30 डिग्री और बी बराबर 60 डिग्री हम ले रखते हैं, तो साइन ए 30 है प्लस बी 60 बराबर यहाँ पे लिखते हैं साइन 30 प्लस साइन 60, 30 60 90 हो गया, साइन 90 बराबर साइन 30 में मान 1/2, साइन 60 में करणी 3/2। साइन 90 में मान 1 होता है तो 1 प्लस अंडर रूट 3/2 के हुआ, जो कि इक्वल नहीं है। तो स्टेटमेंट is false. अब अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the value of sine theta is increases as theta increase. तो सीधी सी बात है, साइन लिखो, यहाँ पे 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। साइन 0 में 0, 30 में 1/2, 1 बटा अंडर रूट 2, करणी 3/2, 90 में 1। तो साइन 0 में 0 है, साइन 30 में 1/2। कहने का मतलब ये कि जब कोण के मान बढ़ रहे हैं, angles, the value of angle is increase, then the value of sine is increases. तो so it is truth statement, true statement. समझ में आया ना? साइन 0 में 0 है, साइन 30 में 1/2 हो गया, मतलब 0 से 1/2। जब एंगल का मान बढ़ रहा है तो साइन के कोण का भी मान बढ़ रहा है, इसलिए ट्रूथ स्टेटमेंट। अगले क्वेश्चन चलते हैं। The value of cos theta is increase as theta increase. कह रहा है कि cos theta का मान बढ़ता है जब थीटा का मान बढ़ता है। cos 0 में 1, फिर cos 30 में √3/2, cos 45 में 1/√2, cos 60 में 1/2, यहाँ पे 0। तो स्टेटमेंट is false. कहने का मतलब कि स्टेटमेंट जो है वह फेल्स है। The value of cos theta is not increase at theta is increases. Understood clearly? अब क्वेश्चन नंबर साइन थीटा बराबर cos theta, all value of theta. Sine theta, theta के सभी मानों के लिए साइन थीटा और कास थीटा के मान बराबर होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं। साइन और कास 0, 30, 45, 60, 90, ये डिग्रियां हैं। इसमें लिखते हैं आप 0, 1/2, 1/√2, √3/2, 1, फिर 1, √3/2, 1/√2, यहाँ पे 1/2, यहाँ पे 0। The statement above the value of sine cos represent that statement is false. समझ में आया? अब अगले क्वेश्चन चलते हैं। Cot A is not defined for A. Cot A, जब if A is equal to the 0, hence cot A is equal to the cot 0, और इसको लिख सकते हैं 1 अपान tan 0। हाँ, तो 1 अपान tan 0 का मतलब 0 इन्फिनिटी। तो the statement is true, the statement is true, क्योंकि a बराबर 0 के लिए काट 0 का मान अपरिभाषित है, अनंत है, इन्फिनिटिव है। तो धन्यवाद बच्चों, CBSE board का चैप्टर 8.2 आज मेरे द्वारा संपूर्ण किया गया। आपको कैसा लगा कमेंट में आप अवश्य जो है बताएं। और आपसे एक रिक्वेस्ट है हमारी कि आप अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को मेरे चैनल के बारे में बताइए, PS science academy पे वह उसको शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। इतना ही सहयोग आपका अपेक्षित है। मेरा उद्देश्य है कि आप इस समय हाई स्कूल की बोर्ड की परीक्षाओं की तैयारी में होंगे, CBSE board की परीक्षाओं की तैयारी में होंगे, तो Trigonometry इस समय पढ़ाई जा रही होगी, क्योंकि ये सितंबर का महीना चल रहा है। इसके बाद प्री बोर्ड भी आपके होंगे। मेरा मूल उद्देश्य है कि हम आपको इस लेवल पे तैयार कर दें कि आप इंटर तक जाते जाते एनडीए की परीक्षा में उत्तीर्ण हो लें, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी की परीक्षा में उत्तीर्ण हो लें। चूँकि उसमें Trigonometry एक अपना अहम रोल अदा करता है, तो मेरा ये मानना है कि आप Trigonometry में महारत हासिल कर लें और जो भी क्वेश्चन एनडीए की परीक्षा में पूछे जाएं हाई स्कूल लेवल पे या इंटर लेवल पे, आप उसको सॉल्व कर लें। और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपेक्षा करते हैं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इसको शेयर करेंगे, इस पर कमेंट लिखेंगे और जो कुछ भी सुझाव आपके होंगे आप उसे हमें बताने का कृपा करेंगे, जिससे हम आपके समक्ष और अच्छे ढंग से पेश हो सकें। मेरा मुख्य उद्देश्य है आपको एनडीए की परीक्षा में उत्तीर्ण कराने का। मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि मैं Trigonometry इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि आप high school CBSE board pass हो जाएं। हमारा मूल उद्देश्य है कि आप राष्ट्रीय रक्षा अकादमी जैसी परीक्षाओं को बखूबी अंजाम दे दें, आप अपने गंतव्य तक पहुंच जाएं, कम उम्र में आप क्लास 1 अफसर बन जाएं। ये मेरा जो है मूल उद्देश्य है। मेरा उद्देश्य बस इतना है कि आप भी जानेंगे कि कोई सर हमको पढ़ाए थे, Trigonometry पढ़ाए थे, जो कि बहुत अच्छा पढ़ाते। तो यह इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आप भविष्य में हमारे देश की रक्षा करें, देश का कमान संभालें, जिससे हम लोग भी सुरक्षित रहें और अपना ज्ञान आप लोगों के बीच प्रस्तुत करते रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।